इंतजार की घड़ियां हुई खत्म। फाइनली shilpa shetty की एंट्री हो चुकी है। कहा जा रहा है कि जो shilpa shetty raj kundra के arest होने के बाद से सुपर डांसर्स के सेट पर ही नहीं पहुंची है और मेकर्स को shilpa shetty की जगह भरने के लिए हर हफ्ते नए गेस्ट को बुलाना पड़ रहा है और शो का एंटरटेनमेंट बनाए रखना पड़ रहा है। ऐसे में अब खबर आई है कि shilpa shetty ने इस बार वापसी कर ली है सुपर डांसर्स के सेट पर। एक news पोर्टल की रिपोर्ट के मुताबिक शो मेकर्स ने कहा है कि सुपर डांसर्स से 2016 से shilpa shetty जुड़ी हुई है। ऐसे में shilpa shetty तीन हफ्तों के लिए नहीं आई, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि shilpa shetty की जगह किसी और सेलेब्स को लिया जाएगा। shilpa shetty की जगह उनके लिए रखी गई है और उन्हें खुशी है कि shilpa shetty अब वापसी कर रही है। मेकर्स ने ये भी कहा है कि उन्हें उम्मीद है कि इस सीजन के एंड तक shilpa shetty इस शो से जुड़ी रहेंगी। शो से जुड़े एक सोर्स ने बताया कि raj kundra के arest होने के बाद shilpa shetty के लिए वापसी करना एक बहुत ही इमोशनल डिसीजन था। इसके लिए shilpa shetty को काफ़ी हिम्मत जुटानी पड़ी, लेकिन मेकर्स अब shilpa shetty के वापसी के डिसीजन से बेहद खुश है। shilpa shetty के लिए अब रिप्लेसमेंट ढूंढने का जो प्रेशर मेकर्स के ऊपर था वो अब नहीं रहा। shilpa shetty ने फिर से आने का मन बना लिया है। आपको बता दें कि हाल ही में shilpa shetty के शो के को जज अनुराग बासु ने भी कहा था कि shilpa shetty जल्द ही वापसी करेंगी, वो लंबे समय से इस शो से जुड़ी हुई है। ऐसे में shilpa shetty इस तरीके से शो से अलग तो नहीं होंगी। और फाइनली शिल्पा के वापस आने की खबरों की पुष्टि शो से जुड़े ही एक सोर्स ने कर दी है। इसके अलावा शिल्पा की बहन शमिता तो ऑलरेडी काम पर लौट चुकी है, वो बिग बॉस के शो का हिस्सा है। वहीं raj kundra को अभी तक बेल नहीं हुई है। 20 तारीख तक वो अभी जुडिशियल कस्टडी में ही रहेंगे।